मोगविट सिर्सात वाई सेहत विपाग दी टीम ने मोका दे मितल लैप दे अंदर वीम सकेंट सेंटर ते अज चापा मारे है इस दोनान सेहत विपाग दी टीम ने दस्या कि उनानों पता चलिया है कि एक औरत जिस्दा नाम वीरपाल कौर है वो औरत लिंग निर्दारन टेस्ट करवां दिये ज़द उना ने इस औरतना गल किती आते लिंग निर्दारन टेस्ट करन लई आखिया तो औरत गर्वधी औरत नो एक रानी नाम दीक महिला को ले गई खुर अगे की होया तो इसी आप सड़ो की तो हमें टाउट वीरपाल कोर का पता चला कि यह आगे काम करवाती है हमने इसे संपर्ग किया तो इसने कहा कि मैं 35 जरवे में यह काम करवा दूँगी जिसकड़ी में आज हम एक टाउट के बताए उसको साथ लेके यहां मोगा पहुंचे है मोगा में वह है आके पहले एक रानी उर्फ रमा कोई मदुबाला जो भी उसके कई नाम है उसके घर पे वह पहले हमारी गर्वती महिला को लेके गई ठीक है उसको वीरपाल कोर जो बाजा खाना की टाउट है उसने रमा को 25,000 पर दिया फिर उसने उसको कहा कि आप वी एम स्कैन सेंटर या यह जो लैब है यहां पर मित्तल यहां पर अल्टरसौंड सेंटर पर यहां ले जाओ वहां पर आपका स्कैन हो जाएगा लिंक जांच करतेंगे यहां आके इन्होंने इस सेंटर पर इन्होंने अपनी फीस जो 700 रुपे है बो ली आईडी भी ली एफों भी भरा और रेफरेस्री भी बनाई और उसके बाद एक अल्टरसौंड करके उन्होंने रिपोर्ट साथ दे दी वीरपाल कोर जो बाजा खाने की टाउट है वो गरवती महिला को साथ लेके वापिस राणी के घर गई और राणी ने रिपोर्ट देखकर बताया की लड़का है और उसके बाद इनको का तुम जाओ तो इस मामले में अभी तक जो साफ साफ जो चीज़ें सामने आ रही है वो दो दलालों की मिली भगत का किस्सा सामने आ रहा है बाकी इसके बारे में सीवर्ट सरजन मोगा जी को रिक्वेस्ट की जाएगी कि इसके बारे में डिटेल इंवेस्टिकेशन करते हुए आगे और कि यहां पर किसी करमचारी से हैं या नहीं है उसके वारें पुष्टी करते हुं अगामिक अगामी करने की यह बाजयाख और यहां पर रा नी कोई शहीद मार्किट उसका गुर्दवारे के पास उसका घर है वोगा की रहने वोगा तो आप ने चलाब और मावला तर्दे करना हुआ है किस ता अधी निया निया किता किरसाई को रूभाई है यह एक युटी लेडी बांकरा होता है उदेने अधीक अफ़ायो देखाय लेगी है अंडरसेक्शन क्यास तो भी ती पी और डी टी एक है मोगा तोपज अलादी रिपोर्ट दे पुब्लिक ताइप्स अंडरसेक्शन क्यास्टन क्यास्टन